Hello members, welcome back to own channel stock market funda में। अब देखो, बात करने वाले सर नेक्स्ट वीक में क्या होगा, क्या कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, ठीक है, और कौन से मोमेंटम stocks होते हैं, NIFTY के चार्ट में क्या दिखाई दे रहा है। तो देखो ये सभी चीज़ें डिस्कस करेंगे, ठीक है, क्या हो सकता है। आप लोगों की क्वेरीज एक का दो क्वेरीज में यहाँ पे कवर जरूर करूंगा, तो हमारा वीकली वीडियो जरूर देखना, ठीक है। देखो सबसे पहला पॉइंट, नेक्स्ट वीक में क्या कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है उसका एक झलक मैं आपको इस वीडियो में बता दी है। एक दिन पहले वीडियो रखा है, अमेरिका के बाजार में ड्रामा शुरू, क्योंकि, अ, जॉब ग्रोथ के डेटा कुछ आए थे, ठीक है, वो एक बार जाके देख लेना, अनएम्प्लॉयमेंट रेट, जॉब ग्रोथ, और इसकी वजह से मैंने थोड़ी डिटेल बताई थी, ठीक है। एंड हाँ, एक आखिरी बात, जो ट्रेडर्स NIFTY के बारे में इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई है, अगर सीरियस नोट पे NIFTY पे काम करना चाहते हैं तो ये वीडियो मिस मत करना, क्योंकि लोग लाखों रुपए चार्ज करते हैं, मैं आपको वो चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट बताता हूँ, ठीक है। एक बार जाके देखना, शायद काम आए, ठीक है, क्या पता आप मुझे धन्यवाद दो, ठीक है। चलिए मुद्दे पे आ जाते हैं। अब देखो लास्ट मोमेंट पे NIFTY में प्रॉफिट बुकिंग आई है। अगर आप डाउ जोन्स देखोगे, डाउ जोन्स भी फ्राइडे ऊपर जरूर गया था, हम लोगों ने जब वीडियो बनाया था, उसके बाद डी लो पे क्लोजिंग है और 180 पॉइंट्स फॉल, और अगर हाई से आप देखने जाए तो 300 पॉइंट की गिरावट आपको दिखाई दी है। और अगर आप पूछे सर गिफ्ट NIFTY तो पॉजिटिव बता रहा है, भाई ये गलती मत करना। डाउ जोन्स बंद होता है रात के 1:30 बजे के आसपास और गिफ्ट NIFTY का लास्ट क्लोजिंग रहता है 7 जुलाई रात के 12 बजे तक, 2359 आप देख सकते हैं, ठीक है। तो पिछले 1.5 घंटे में जो भी डाउ जोन्स में मोमेंटम हुई उसका यहाँ पे अपडेट नहीं दिखाई देगा, ठीक है। क्या पता मंडे को डाउ जोन्स 100 पॉइंट डाउ फ्यूचर्स नेगेटिव दिखे और गिफ्ट NIFTY आपको स्टेबल या गैप डाउन थोड़ा बहुत दिखाई दे, ठीक है। एंड NIFTY अगर आप देखोगे डे लो पे क्लोजिंग है, क्लियर। चलिए पॉइंट आ जाते हैं कि सर नेक्स्ट वीक में क्या हो सकता है। सी डेली चार्ट पे भी इन्वर्टेड हैमर है, प्रॉफिट बुकिंग, एंड अगर वीकली चार्ट कंसीडर करने जाए तो उसमें भी इन्वर्टेड हैमर है। देखो यहाँ पे इन्वर्टेड हैमर। अब जहां से ये वीक स्टार्ट हुआ था, अगर आप देखोगे प्रीवियस वीक, तो उसका सपोर्ट है 19,150, ठीक है। तो मुझसे पूछे सर NIFTY कहां तक आएगा, तो ये जो आपको लेवल दिखाई दे रही है यहाँ पे, ये जो हल्का सा गैप है, यहां तक NIFTY आ सकता है। 19,150 एक सपोर्ट है और ऊपर का रेजिस्टेंस 19,523।
तो पूरा वीक नेक्स्ट वीक, ठीक है, उन्नीस पाँच सौ ऊपर का रेजिस्टेंस, उन्नीस एक सौ पचास नीचे का सपोर्ट, क्लियर, क्योंकि इन्वर्टेड हैमर है और प्रीवियस वीक का जो एक बड़ा ब्रेकआउट है वो आपका एक सपोर्ट कंसीडर हो जाएगा, तो टेंशन मत लेना, ज्यादा फॉल आने के चांसेस नहीं है नेक्स्ट वीक में। बैंक NIFTY में बस सेम चीज है, वीकली चार्ट अगर कंसीडर करने जाए तो पूरा वीक इन्वर्टेड हैमर है, क्लियर कट इन्वर्टेड हैमर है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। लेकिन ब्रेकआउट कहाँ पे है तो क्या 44,700, यानी कि यहाँ से 300 पॉइंट शायद और बैंक NIFTY गिर सकता है, ठीक है, और 150 पॉइंट्स NIFTY, ठीक है। तो ये बात ध्यान में रखिएगा, मार्केट में फॉल चांसेस है नेक्स्ट वीक में थोड़ा बहुत आ सकता है। एंड अगर ऊपर रेजिस्टेंस कंसीडर करने जाए तो 45,200 का, ठीक है, यानी कि सपोर्ट ज्यादा दिखाई दे रहा है एंड ऊपर का रेजिस्टेंस बहुत दूर है। तो मुझे लगता है कि अगर आपको खरीदना है तो मंथली एक्सपायरी होती है, मान लो करंट मंथ या नेक्स्ट मंथ, तो उस पर थोड़ा थोड़ा ऐड करना स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है, तो शायद आपको प्रॉफिट मिल जाए, क्या पता। होप मैं बस इतना समझ में आया, मैंने आपको NIFTY का सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बता दिया है। क्वेश्चन आता है सर नेक्स्ट वीक में न्यूज क्या है। अब देखो उससे पहले मैं आपको नेक्स्ट वीक के स्टॉक बता देता हूँ कि कौन से स्टॉक मोमेंटम कर सकते हैं नेक्स्ट वीक में। हालांकि प्रीवियस वीक में जो स्टॉक्स बताए थे वो आप यहाँ पे चेकआउट कर लेना एक बार, 6 दिन पहले का वीडियो था, ठीक है। सबसे पहला जो नेक्स्ट वीक में स्टॉक मोमेंटम कर सकता है वो मेरे हिसाब से है Tata Motors DVR. Daily chart में देखोगे तो यहाँ पे एक ब्रेकआउट है, यहाँ से चांसेस है 340 तक जाने का दमखम रखता है। लेकिन अगर मान लो NIFTY नीचे जाता है तो टाटा मोटर्स थोड़ा नीचे जा सकता है, तो क्वांटिटी कम रखना। बाकी चांसेस है पूरा वीक नेक्स्ट वीक पॉजिटिव रहेगा टाटा मोटर्स डीवीआर, क्योंकि देखो यहाँ पे ये जो स्विंग था ना यहाँ पे टाटा मोटर्स डीवीआर, अब इतना इजीली स्विंग ब्रेक कर दिया है इतना टाइम लेके, आप देखोगे काफी टाइम लिया है, तो भाई नेक्स्ट वीक तो बनता है ना, स्टॉक को ऊपर रहने का दम तो बनता है। तो मेरे हिसाब से नेक्स्ट वीक ये पूरा वीक भले साइडवेज हो जाता है लेकिन बनेगा ऊपर ही। फ्राइडे मेरे हिसाब से नेक्स्ट फ्राइडे क्लोजिंग पॉजिटिव रहनी चाहिए, तो नेक्स्ट टारगेट इसके 340 से 345 के बीच में हो सकते हैं। इसको फोकस कीजिएगा, वॉच लिस्ट पर रखिएगा। सेकंड स्टॉक हो चुका है एनएच। अब देखो नारायण हृदयालय, मैं थोड़ा ट्विस्ट कर रहा हूं नेक्स्ट वीक के स्टॉक्स जो मोमेंटम कर सकते हैं, ठीक है। देखो, देखो रिटेल इन्वेस्टर समझो बात को, पूरा वीक स्टॉक मोमेंटम करना चाहिए। अब मैं जो स्टॉक देता हूं वो सिर्फ मंडे को मोमेंटम कर लेते हैं 4 से 6% और बाद में मे बी फॉल कर जाते हैं। उससे बेटर मैं थोड़ा ट्विस्ट कर रहा हूं कि जो स्टॉक साइडवेज है, जो मुझे लगता है कि भाई 20 डीमा पे सपोर्ट ले रहे, जैसे कि ये वाला यहाँ पे, यहाँ पे, तो ये चांसेस ज़्यादा अच्छे हो अपसाइड जाने के लिए। जैसे कि टाटा मोटर्स डीवीआर गया था, देखो यहाँ पे 20 डीमा पे सपोर्ट, सी ये डेली चार्ट है, मैं इसको रिमूव कर देता हूँ।
ठीक है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे ट्वेंटी डे पे सपोर्ट या साइडवेज एंड then up. तो ऐसी मोमेंटम एनएच में दिखाई दे सकती है। एंड सेम चीजें ये अपोलो पाइप में, जैसे कि सेम चार्ट पैटर्न है। तो स्टॉप लॉस बहुत ही छोटा है, टारगेट बड़े हैं। मेरे हिसाब से अगर आज का हाई ब्रेक हो जाता है और 15 मिनट सस्टेन करता है तो मोमेंटम आ सकती है। तो 1025 के ऊपर हम लोग ट्रेड करने की कोशिश करेंगे, टारगेट 1100 तक के हो सकते हैं। अगर आज का हाई ब्रेक हुआ देन आज का जो लो है यानी कि 1002, वो आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए। छोटा सा ही है, कोई बड़ा है नहीं, डेफिनेटली फोकस की जा सकती है। एंड अपोलो पाइप सेम चीज है, इसका स्टॉप लॉस 704, 704 एंड जैसे ही 726, 727 ब्रेक करेगा ये स्टॉक 750, 760 तक जा सकते हैं। तो इसको भी फोकस कीजिएगा। अपोलो पाइप पूरा नेक्स्ट वीक में चांसेस है मूव कर सकता है। एंड अगर आप और एक स्टॉक देखना चाहते हैं तो मुझे लगता है मिधानी, ठीक है, मिधानी स्टॉक ऊपर जाना चाहिए नेक्स्ट वीक में। काफी टाइम के बाद life time high, yes life time मतलब अब तक का सबसे हाई इसने मारा है मिधानी ने। देखो यहाँ पे जब से लिस्ट हुआ था 2019 में ये स्टॉक ने लाइफ टाइम हाई मारा है, ठीक है। चांसेस है ऊपर जा सकता है। 300 का स्टॉप लॉस लेके, 300 या दो सौ, टू नाइन्टी फाइव का स्टॉप लॉस लेके हम लोग इसको ट्रेड कर सकते हैं। Three zero nine, three zero, three ten को ब्रेक करते ही स्टॉक 320, 325 तक जा सकता है। इसको फोकस कीजिएगा, वॉच लिस्ट पे रखिएगा। 3 से 4% या 6% नेक्स्ट वीक में अपसाइड जा सकता है। समझ गई आप बातें? देखो मेंबर्स, अब सी हमारे वीडियो इंटरेस्टिंग लगे तो एक लाइक कर देना, ठीक है भाई। लाइक हमेशा इंपॉर्टेंट होते हैं यूट्यूबर्स के लिए, ठीक है। तो एक लाइक जरूर कर देना, आपका कुछ नहीं जाएगा, हमको बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। तो एक लाइक और वीडियो शेयर जरूर कर देना, ठीक है। कहीं पे भी आपके फ्रेंड्स में वीडियो शेयर कर देना। चलिए नेक्स्ट वीक में मैंने आपको बता दिया NIFTY के levels and momentum stocks. Sir news क्या है? देखो सबसे पहले न्यूज के वीकली पूरा वीक में एफआई ने ज्यादातर खरीदारी की है, तो इतना ज्यादा नेगेटिव है नहीं। अभी जो प्रॉफिट बुकिंग आ रही है वो बेसिक से आप बोल सकते हैं, ठीक है, कि सपोर्ट लेने वाली प्रॉफिट बुकिंग, क्योंकि NIFTY डेली चार्ट में वर्टिकल मूव कर रहा था, वो हम लोगों ने बहुत बार डिस्कस किया है। अब पूछो कि सर एफआई ने कहाँ पे खरीदारी की है, तो माना जा रहा है कि यहाँ पे ज्यादातर मतलब मार्च के बाद एफआई ने बैंकिंग एंड फाइनेंशियल स्टॉक को खरीदारी की है। जैसे कि आप यहाँ पे देखें, सी कुछ बताना चाहूंगा, देखो पाँच छः दिन के अंदर तीन तीन सौ का स्टॉक तीन सौ तीस चला गया। बैंक NIFTY एक परसेंट डाउन था, लेकिन केनरा बैंक ढाई परसेंट ऊपर। सोचो एफ I ने कहाँ पे खरीदारी की होगी? क्वेश्चन आता है कि सर मैं केनरा बैंक को लूँ? मैं बिल्कुल भी ना बोलूंगा। देखो आपको लेना ही ले सकते हैं, लेकिन मैं सीरियस नोट पे भाई एफ I जाएंगे ना तो इसको बहुत खराब पिटाएंगे। तीन सौ का स्टॉक डेढ़ सौ, दो सौ, डेढ़ सौ के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट हो जाएगा जब बैंक NIFTY में प्रॉफिट बुकिंग आएगी। तो मैं आपको बोलूंगा कि अगर फाइनेंशियल में जाना ही है आपको रिटेल निवेशक को, तो Bajaj Finance लो, सबसे सेफ और अच्छा रिटर्न देने वाला। ठीक है, केनरा बैंक में अगर आप पाँच परसेंट भी डिप कर जाए ना, आप, आप मतलब पैनिक हो जाओगे। और Bajaj Finance में ऐसा कुछ भी नहीं होगा, आप भी जानते हैं। तो अगर फाइनेंस में ही जाना है तो बेटर है Bajaj Finance में चले जाओ। ठीक है, तो ये stocks आप ज़रूर फोकस कीजिएगा। बाकी मेरे हिसाब से फाइनेंस में अभी ज़्यादा आप लोगों को तो नहीं फोकस करना चाहिए। जैसे कि मैंने बोला मेंबर्स, डाउ जोन्स में जॉब्स डेटा के बाद stocks नीचे ट्रेड करना स्टार्ट कर गए। ठीक है, रेट हाइक्स पॉसिबल है। मंडे अगर आप देखोगे, मंडे को यहाँ पे फेड की स्पीच है। ठीक है, उसमें भी काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट होने वाला है। मंडे को भी ये जो स्पीच होगी, यानी कि हमारे मार्केट ख़त्म होने के बाद, तो नेक्स्ट डे को गैप अप या गैप डाउन दिखाई जा सकता है। ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, देखेंगे क्या होता है। मंगलवार को हमारा जीएसटी मीट है, यानी कि जीएसटी काउंसिल मीट है। बहुत सारी जगह पे रेट्स कम एंड रेट्स बढ़ाने वाले हैं। ठीक है, आप देखो जो जीएसटी पीवीआर में आ, खाने पे लग रहा है, पॉपकॉर्न पे, वो शायद घटाएंगे। और गेमिंग, जैसे कि आप सभी को पता है, डेल्टा को ऑनलाइन गेमिंग या ऑफलाइन गेमिंग, उसमें 28% जीएसटी करने वाले हैं। प्लस एमयूवी यूटिलिटी व्हीकल्स, ठीक है, उसमें सेस बढ़ाने वाले हैं, ऐसा माना जा रहा है 22% का सेस। ठीक है, मतलब जीएसटी कम था तो मार्केट में एक और नया टैक्स आ गया, वो है सेस। हालांकि पूरा नहीं है, लेकिन गवर्नमेंट को भाई लगाना है तो कहीं से भी लगाते हैं टैक्स। पहले तो बोल रहे थे कि सिर्फ जीएसटी होगा, उसके अलावा कोई टैक्स नहीं, सिर्फ जीएसटी। अब जीएसटी कम लगा तो अट्ठाईस बाईस परसेंट का सेस भी लगा दिया। ठीक है, तो मतलब गवर्नमेंट चाहती है कि सिर्फ उनका खजाना बढ़ता रहे, तो ठीक है चलेगा, लेकिन इंडिया का बेनिफिट हो रहा है, तो ये आप ध्यान में रख सकते हैं। ओके मेंबर्स, अभी बुधवार को रिजल्ट आने वाला है। अब देखो यहाँ पे मेंशन किया गया है कि टीसीएस एंड एचसीएल टेक के रिजल्ट है। ये शायद IT stocks में कुछ मोमेंटम करवा सकता है, प्लस साइड या डाउन साइड। ठीक है, अगर अच्छे रिजल्ट आए तो पूरा IT pack boom करेगा नेक्स्ट वीक में। ठीक है, मैंने आपको बोला कि सपोर्ट नजदीक है NIFTY बैंक NIFTY का, तो क्या पता कि शायद रिजल्ट के बाद ये बूम कर जाए। ठीक है, तो ये फोकस कीजिएगा बुधवार को। इन्फ्लेशन के डेटा आने वाले हैं, इन्फ्लेशन रेट हमारा।
तो मैं बस बस इतना ही है नेक्स्ट वीक में जो आपको फोकस करना है, कुछ ज़्यादा है नहीं, ठीक है। मतलब यूएस का मार्केट उतना ही है, मेन यूएस मार्केट, इंडिया का इन्फ्लेशन और आईटी स्टॉक्स के रिजल्ट, बस वो आप लोगों को ध्यान में रखना है। और हाँ, डेली चार्ट पे इन्वर्टेड हैमर है। क्लियर? होप मेंबर्स आज का वीडियो आपको समझ में होगा, पसंद होगा। फिर कोई क्वेरी रहती है कमेंट कर दीजिएगा। एंड, uh, अगर आप पूछे कि सर ग्लैंड फार्मा के बारे में तो लॉन्ग टर्म के लिए ठीक है क्या इन्वेस्टमेंट करें तो फॉर देखो मुझे लगता है कि अगर आपको करना है ना तो ग्लैंड फार्मा अच्छा तो स्टॉक है लेकिन थोड़ा वॉलेटाइल है, तो मैं इसको कैटेगरी मिक्स कैटेगरी में रखूंगा, ना सेफ ना खराब, ना रिस्की ना सेफ, मतलब बीच का ये स्टॉक है, ठीक है। बाकी एज पर मैं भी मुझे नहीं लगता कोई ज़्यादा टेंशन करने की बात है ग्लैंड फार्मा में। अगर मैं सीरियसली कंपनी के बैलेंस शीट और डिटेल्स में जाऊँ तो टेंशन लेने की ज़रूरत वैसे तो नहीं है, ठीक है। एंड मेंबर्स व्हाट्सएप ग्रुप को अगर ज्वाइन करना है तो आप हमारी लिंक से Demat अकाउंट ओपन कर सकते हैं, ठीक है। देखो Demat अकाउंट की लिंक डिटेल मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड की है, ठीक है। आप हमारी लिंक से Demat अकाउंट ओपन कर सकते हैं तो पाँच महीने की फ्री मेंबरशिप मिल जाएगी, या फिर आप नाइन हंड्रेड की मेंबरशिप भी ले सकते हैं। मिलते हैं मेंबर्स अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।